सभी को समझ में आ गया? तो अब जरा ध्यान समझो, आपका जो राइट हैंड है, राइट हैंड के ऊपर आप अपना लेफ़्ट हैंड रख लो इस तरीके से। राइट हैंड के ऊपर क्या रख लो, अपना ऐसे लेफ़्ट हैंड रख लो, इन दोनों थम्स को ऐसे मिला लो। समझ में आ गया? राइट हैंड के ऊपर अपना लेफ़्ट हैंड रखो और ऐसे दोनों थम्स को मिला लो। मिला लिया? मिलाने के बाद इन दोनों को ऐसे आपको दिखाई दे रहा हूँ मैं, बिल्कुल ऐसे नाभि के ऊपर रख लो। रख लिया? बहुत अच्छे से समझना इस प्रोसेस को, बहुत पावरफुल प्रोसेस है ये। क्लियर हो गया है? बहुत ही ज़्यादा पावरफुल प्रोसेस होती है। ये आपके पूरे नर्वस सिस्टम को जो है ज़बरदस्त तरीके से कर देती है। क्लियर है? तो इस बात को बहुत अच्छे से समझो। टोटल सेवन प्रोसेस होती है, सेवन प्रोसेस होती है जो बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। क्लियर है? समझो जरा। ये हो गया, इसके ऊपर ऐसे रखो, इन दोनों को ऐसे टच करो, थम्स को ऐसे हाथ पर रखो, ऐसे रख लिया, नाभि बिल्कुल सेंटर में होना चाहिए। क्लियर है? अम्बिलिकस बोलो, ठीक है। तो अब देखो जरा ध्यान से समझना, बेली बटन बोलो, सेंटर में होना चाहिए। अब इसको ये जो चिन्ह है इसको ऐसे नीचे लगाओ, ठीक है। अब चिन्ह को नीचे लगाने के बाद में आप क्या करोगे, नाक से सांस लो और गर्दन पीछे तक लेके जाओ और रोको सांस को, ठीक है। आंख फिर से देखो, आँख बंद करते हुए ध्यान से देखना, आँख ऐसे बंद होना चाहिए। अब ऊपर ले जाके आँख खोलो, सांस रोको। जब ना रोका जाए तो जैसे सीटी बजाते हैं, सीटी बजनी नहीं चाहिए, इस बात को ध्यान रखना। ऐसे चिन्ह को यहाँ तक लगाओ। समझ में आ गया? फिर से देखो, पूरी सांस लेते हुए समझना इस बात को, पूरी सांस लेते हुए आपको क्या करना है, पीछे लेके जाना है, पूरी सांस निकालते हुए आपको नीचे लेकर आना है। पहली बार में आप इसकी आठ बार करोगे, जैसे ये कितनी बार हुआ, एक बार हुआ, ऐसे आप आठ बार करोगे। समझ में आ गया? आप कितनी बार करोगे, आठ बार करोगे। बात समझ में आया कि नहीं आया? ऐसे आठ बार क्या पाँच बार आप कर सकते हो, बीच में एक एक मिनट का गैप करके। आपको बहुत तेज सिर दर्द हो रहा, दर्द हो रहा है, आप तुरंत देखना आपको रिलीफ मिल जाएगा, इमीडिएटली आपको रिलीफ मिल जाएगा। और इसको आप नॉर्मली भी करो, ये आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इफ़ेक्ट जो है वो प्रोवाइड करेगा। इस बात को याद रखना। समझ में आ गया? इसको कूर्म क्रिया बोलते हैं, जैसे कछुआ करता है, जैसे कछुआ करता है, इसको कूर्म क्रिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? कूर्म क्रिया बोलते हैं। तो इसको अच्छे से करो, फिर मैं आपको और अच्छे से प्रोसेस बताऊँगा, एक दो स्टेप्स और बताऊँगा जिनको आलस ज़्यादा आता है। मैंने ब्रेन का बताया था, आलस को कैसे भगाना है उसके लिए मैं आपको आगे बताऊँगा। क्लियर हो गया? खूब आलस आता है आपको, अपने आप समझ में आ जाएगा। अभी लास्ट ईयर कोटा की मैं आपको बात कर रहा हूँ, 32 क्लासेस अ वीक मेरी जाती थी, मतलब जनवरी से मार्च तक मेरी 32 क्लास एक वीक में जाती थी, हार्डली तीन घंटे में सो पाता था। अब इतना कम सोऊँगा, उसके बाद में आलस आना ही है, शरीर में थकावट आना ही है, लेकिन उस प्रोसेस से नहीं आया। तो क्या हम आप भी तीन घंटे सोने लगो? नहीं, मुझे आता है, उसको प्रेजेंट करना है। बट।